show that the binary operation star on q defined by a star b is equal to a by 2 plus b by 3 is not associative तो आपका ये show करना है कि ये जो star operation आपको दे रखा है binary operation ये associative नहीं है तो पहले आप थोड़ा associativity के बारे में जाने कि a star b पहले दो में operation लगाएं फिर उसको operation लगाएं c के साथ यदि वो बराबर आता है b और c में पहले operation लगाएं और फिर उसको operation लगाएं a के साथ यदि ये दोनों term आपकी बराबर आती हैं तो आप कह सकते हैं कि दो आपको binary operation दे रखा है वो associative है otherwise वो associative नहीं है अब आपको a star b किसके दे रखा है वो कह रहा है कि a star b कैसे open होता है आपका तो आपको पहले के upon में 2 लिखना है और दूसरे के upon में 3 लिखना है then अब देखें a star b तो हमने निकाल लिया अब हम निकालते हैं a star b star c अब a star b की value आई है हमारे पास a by 2 प्लस b by 3 star c जड़ा देखें operation कैसे खुलता है पहले element को 2 से divide करना है तो यह जो element है वो 2 से divide होगा आपका तो यहां आ जाएगा a by 2 प्लस b by 3 upon में 2 प्लस दूसरे element की upon में 3 लिखना है अब जड़ा देखें इसका LCM ले लिजे उपर LCM आ गया 6 यह हो जाएगा 3a प्लस 2b और यहां पर है 2 नीचे प्लस c by 3 means यह 2 multiply हो जाएगा तो 3a प्लस 2b upon 12 प्लस c by 3 यह आई है इसकी value अब हम निकालते हैं पहले b star c operation क्या कहता है कि पहले के upon में 2 लिखना है दूसरे के upon में 3 लिखना है b star c हमने निकाल लिया अब हम निकालेंगे a star b star c b star c की value क्या आई है हमारे पास यह value यहां पर रख दीजिया आप operation क्या कहता है कि पहले के upon में 2 लिखेंगे plus दूसरे वाले के upon में 3 लिखेंगे तो b by 2 plus c by 3 upon 3 इसका LCM ले लेंगे आप a by 2 plus LCM आजाएगा 6 यह हो गया 3b plus 2c और नीचे है 2 यह multiply होके क्या बन जाएगा a by 2 plus 3b plus 2c upon 2 तो जरा देखें यह वाला जो element है यह इसके बराबर नहीं है द्यान से देखें इनकी value बराबर नहीं आई है तो यहां पर आप क्या कहेंगे कि a star b star c जो है वो बराबर नहीं आया है a star b star c के तो देखें यह दोनों terms बराबर नहीं आई है so star is not associative तो जो आपका binary operation star है वो associative नहीं होगा is not associative तो आपको associativity का जो property है वो learn रखनी है and then आपको केवल star operation को solve करके इनकी values निकालनी है अगर वो बराबर आती है तो आप कह देंगे कि वो associative है अगर वो बराबर नहीं आती है तो आप बोल देंगे कि वो associative नहीं है आपका